हाँ जी, very good morning dear students, welcome to Sachdeva'z Chemistry Classes. Carbohydrates हम बायोमोलिक्यूल के चैप्टर में आपको पढ़ा चुके हैं। कार्बोहाइड्रेट्स के बाद हमने प्रोटीन्स को पढ़ना है। प्रोटीन का मतलब ग्रीक लैंग्वेज में फर्स्ट होता है और इसे ब्राजिलिस ने इस टर्म को दिया था। प्रोटीन की इंट्रोडक्शन की बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर को बिल्टअप करने में और हमारी बॉडी में जो बायोलॉजिकल सेल्स में जो मेटाबॉलिज्म हो रही होती है या केमिकल रिएक्शन हो रहे होते हैं। तो प्रोटीन्स ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस हैं जो हमारी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जितने भी बड़े मॉलिक्यूल होते हैं, मैक्रो मॉलिक्यूल होते हैं प्लांट्स और लिविंग सेल्स में, प्रोटीन उनमें सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होते हैं, very vital to living organism, क्योंकि ये बहुत सारे बायोलॉजिकल फंक्शंस जो हैं परफॉर्म करते हैं। अब बात करें कि प्रोटीन्स किसके बने होते हैं, तो जो प्रोटीन्स हैं अमाइनो एसिड्स के बने होते हैं। तो लेकिन एकदम से डायरेक्टली हम अमाइनो एसिड पे नहीं आ सकते। वैसे इतना ज़रूर बताना चाहूँगा कि एनिमल की जो सेल वॉल होती है वो प्रोटीन्स की बनी होती है। एनिमल की सेल वॉल तो नहीं हम कह सकते, सेल मेम्ब्रेन कह देते हैं। प्लांट की सेल वॉल होती है और एनिमल की सेल मेम्ब्रेन होती है। केमिकली अगर बात करें तो वैसे तो काफ़ी डिटेल है, लेकिन फ़िलहाल इंट्रोडक्शन के लिए ये कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के बने होते हैं और इनमें से कुछ एलिमेंट जैसे सल्फ़र, फास्फोरस, आयोडीन और जिंक, आयरन एटसेट्रा जो है वो प्रेजेंट होते हैं। प्रोटीन की अगर हाइड्रोलिसिस कर दो तो पेप्टाइड्स मिल जाते हैं, पेप्टाइड की हाइड्रोलिसिस कर दो तो अल्फ़ा अमाइनो एसिड मिल जाते हैं। मतलब अल्फ़ा अमाइनो एसिड जो है मोनोमर है, इसकी पॉलीमराइजेशन हो जाए तो हमें प्रोटीन्स जो है वो मिल जाते हैं। I am sure कि आपको प्रोटीन की इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो समझ लग गया होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रोटीन्स की बहुत सारी टाइप हैं, जैसे कि एंजाइम्स, एग्जाम्पल ट्रिप्सिन और पेप्सिन, ये बायोलॉजिकल रिएक्शन को कैटलाइज करती है। प्रोटीन की दूसरी टाइप है ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती है, हीमोग्लोबिन जैसे इसकी एग्जाम्पल है, ये ऑक्सीजन को लंग्स से लेके बॉडी के डिफरेंट टिश्यूज़ में ट्रांसपोर्ट करती है। फिर हमारे पास ऐसी प्रोटीन्स हैं जो मोशन में हेल्प करती हैं, यानी हमारे मसल्स में मायोसिन और एक्टिन होते हैं, ये मसल की मूवमेंट्स में हेल्प करती हैं। ठीक है, और स्ट्रक्चर जो बाल होते हैं, नेल्स होते हैं, टीथ होते हैं, उनमें कोलेजन, केराटिन जो है वो प्रेजेंट होती हैं। और इसके अलावा इंफॉर्मेशन ट्रांस ट्रांसमिशन के लिए दो हमारे पास प्रोटीन्स हैं, इंसुलिन जिसे हार्मोन भी कहा जाता है, ग्लूकागोन, और ये हार्मोन का काम करते हैं दोनों। एक ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल, मतलब दोनों ही एक दूसरे से ऑपोजिट करते हैं। इंसुलिन जो है बॉडी में शुगर को कंट्रोल करने में हेल्प करती है। वैसे हमने अभी पीछे पढ़ा पिछले पेज पे कि प्रोटीन से जो है अल्टीमेटली अल्फ़ा अमाइनो एसिड्स बनते हैं। तो अल्फ़ा अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं, जैसे कि नाम सजेस्ट करता है, इसमें एक तरफ अल्काइल ग्रुप लगा होता है, एक सी एच लगा होता है, एक तरफ कार्बोक्सिलिक एसिड लगा होता है और एक तरफ एन एच टू ग्रुप जो है वो लगा होता है। ठीक है, तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे पास अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर है। तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, जैसे मैंने आपको बताया कार्बन के साथ एन एच टू है और एक कार्बन की चेन है। तो ये अल्फ़ा अमाइनो एसिड होते हैं, क्योंकि ये फंक्शन ग्रुप है ना, तो फंक्शनल ग्रुप कार्बन वाला, कार्बन के बिना वाला हो तो फिर जैसे अल्कोहल कार्बन के साथ अटैच है तो उस कार्बन को अल्फ़ा कार्बन कहना है। लेकिन अगर फंक्शन ग्रुप जो है वो कार्बन वाला हो तो उससे जो नेक्स्ट कार्बन है उसे अल्फ़ा कहते हैं, और उससे अगर नेक्स्ट हो उसे बीटा कह देते हैं, उससे नेक्स्ट हो उसे गामा कह देते हैं। यहाँ पे एन एच टू जो है वो अल्फ़ा कार्बन पे अटैच है, तो they are called as alpha amino acids. I am sure कि आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अल्फ़ा अमाइनो एसिड्स को एसिडिक भी कह सकते, एसिडिक भी होते हैं, बेसिक भी होते हैं, न्यूट्रल भी होते हैं। डिपेंड करता है कि इनमें एन एच टू और कार्बोक्सिलिक एसिड के कितने कितने ग्रुप प्रेजेंट हैं। इनको एसिडिक तब कहा जाता है अगर कार्बोक्सिलिक एसिड का नंबर एन एच टू से ज़्यादा हो जाए, एसिडिक अल्फ़ा अमाइनो एसिड होते हैं। बेसिक अमाइनो एसिड में एन एच टू का नंबर जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड से कम होता है, और जो न्यूट्रल अमाइनो एसिड होते हैं उनमें कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइनो ग्रुप का नंबर इक्वल होता है, तो उनको न्यूट्रल अमाइनो एसिड कहा जाता है। तो ये मैंने क्लासीफाई किया कि ये एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं या न्यूट्रल होता है। ये डिपेंड करता है कि इनके अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइनो ग्रुप का कितना कितना नंबर है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें अल्फ़ा अमाइनो एसिड की, तो जो सबसे मेन करेक्टरिस्टिक है अल्फ़ा अमाइनो एसिड का, ये यूजुअली कलरलेस होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं और इनके मेल्टिंग पॉइंट हाई होते हैं। जनरली ये वाटर सॉल्युबल हैं और ये dipolar ion, very important line, या ज्विटर आयन का रोल प्ले करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपने ज़रूर याद करना है। मैं आपको दिखाता हूँ कि ज्विटर आयन क्या होता है। ज्विटर आयन में ये जो हाइड्रोजन होता है ना, ये माइग्रेट करके एन एच टू के साथ लग जाता है, तो फिर यहाँ पे पीछे सी ओ ओ नेगेटिव बन जाता है और यहाँ पे एन एच थ्री, तो और एच चूँकि यहाँ पे माइग्रेट करके आया तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो जब पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा तो ये दिखाया हुआ है कि जैसे ये अल्फ़ा अमाइनो एसिड है, ये हाइड्रोजन, अ, इसके लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे अटैक कर देता है, या lone pair of electron hydrogen पे अटैक करके उसको ले जाते हैं, पीछे नेगेटिव चार्ज छोड़ जाते हैं और, अ, अ, नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। इसको डायपोलर आयन कहा जाता है। ये जो डायपोलर आयन होता है ये ज्विटर आयन होता है। अगर इस ज्विटर आयन को, ये आपका जो ज्विटर आयन है, इसको अगर एसिडिक मीडियम में ले जाएं, ये एसिडिक मीडियम है, अगर इसको एसिडिक मीडियम में ले जाएं तो जो सी ओ ओ नेगेटिव है वो एच प्लस पे अटैक कर देता है, तो फिर ये कटायन बन जाता है, ठीक है। और अगर ज्विटर आयन को बेसिक मीडियम में रख दें तो जो ओ एच नेगेटिव है यहाँ से एच प्लस को एक्सट्रैक्ट कर लेता है, तो ये एन एच टू बन जाता है, पर कार्बोक्सिलेट पे नेगेटिव चार्ज ही रहता है, तो ये अनायन बन जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एसिडिक मीडियम में ज्विटर आयन जो है वो कटायन की तरह बिहेव करता है और बेसिक मीडियम में ये अनायन की तरह बिहेव करता है। तो ये एनायन जो है एनोड की तरफ माइग्रेट करता है और जो कटायन है वो कैथोड की तरफ माइग्रेट करता है। अ, लेकिन किसी, अ, ख़ास पीएच वैल्यू पे, अ, ये जो ज्विटर आयन है ना कटायन ना एनायन दोनों में से किसी तरफ मूव नहीं करता। इस तरह की पीएच वैल्यू के पॉइंट को आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट कहा जाता है। ज़्यादातर अल्फ़ा अमाइनो एसिड की जो आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट की रेंज है फाइव डेसिमल फाइव से लेके सिक्स पॉइंट थ्री तक होती है। तो इस पॉइंट पे हमें पता चलता है कि पर्टिकुलर अल्फ़ा अमाइनो एसिड की लीस्ट सॉल्युबिलिटी होती है वाटर में, और इस प्रॉपर्टी से हम डिफरेंट अल्फ़ा अमाइनो एसिड जो कि मिक्सचर में प्रेजेंट है उनको हम सेपरेट आउट जो है वो कर लेते हैं। I am sure this is clear to you guys. Clear है? ठीक है, चलो आगे चलते हैं।
अच्छा, जो अल्फा अमाइनो एसिड का फर्स्ट मेंबर है वो ग्लाइसिन होता है। ग्लाइसिन में क्या होता है कि ये सी एच है ना, ये सी ओ ओ एच है, ये एन एच टू है, तो यहाँ पे हम आर लगाते हैं ना, तो आर की जगह यहाँ पे एच लग जाए तो कार्बन के साथ चारों ग्रुप डिफरेंट नहीं है। ये, ये मैंने बनाया। तो जब कार्बन के साथ चार ग्रुप डिफरेंट कैसे नहीं है, क्योंकि एक कार्बोक्सिलिक एसिड लग गया, एक अमाइनो लग गया, दो हाइड्रोजन लग गए। ये फर्स्ट मेंबर होता है अमाइनो एसिड का, अल्फा अमाइनो एसिड का। ये चूँकि कार्बन जो है कायरल नहीं है, ए कायरल है, क्योंकि इसके साथ सारे जो ग्रुप्स हैं वो डिफरेंट नहीं हैं, बल्कि दो ग्रुप्स हाइड्रोजन एक जैसे हैं, तो ये कायरल नहीं है, तो ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। इसका मतलब अल्फा अमाइनो एसिड जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होते, उनका जो फर्स्ट मेंबर है जिसका नाम क्या है, ग्लाइसिन। लेकिन अल्फा अमाइनो एसिड के जो बाकी सारे मेंबर हैं फर्स्ट मेंबर को छोड़ के वो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। आगे हम डी एंड एल नोटेशन के बारे में बात करेंगे। हम कार्बोहाइड्रेट्स में ऑलरेडी बता चुके हैं कि ये पेनल्टीमेट कार्बन है। ये पेनल्टीमेट कार्बन क्या होता है, सेकंड लास्ट कार्बन होता है, सेकंड लास्ट कार्बन है। अगर सेकंड लास्ट कार्बन में एन एच टू जो है वो राइट हैंड साइड पे लगा है तो उसे डी कह देते हैं। और अगर नाम इसका चलो एलानिन है, वो अलग बात है, आप याद कर सकते हैं। और अगर एन एच टू ग्रुप जो है वो लेफ्ट हैंड साइड पे हो तो उसे हम एल एलानिन कह देते हैं। ठीक है, तो ये ज़्यादातर जो नेचर में फाइंड आउट करने वाले अमाइनो एसिड हैं उनकी कॉन्फ़िगरेशन एल कॉन्फ़िगरेशन होती है। ये लाइक उनके सेकंड लास्ट कार्बन पे यानी पेनल्टीमेट कार्बन पे जो एन एच टू ग्रुप होता है वो लेफ्ट साइड पे होता है। यहाँ तक आपको समझ लग गया होगा, ठीक है। बायोलॉजी से शुरू हो गई ना एक तरह से देखा जाए तो। चलो ये लास्ट चैप्टर ही है, ये, ठीक है। तो I am sure कि आपको यहाँ तक समझ लग गया होगा। आप वीडियो रिवाइंड कर सकते हैं, सुन सकते हैं दोबारा। केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हम बताएंगे कि आ, पहले हम इसमें पेप्टाइड्स के बारे में बात करेंगे। पेप्टाइड्स से ही पॉलीपेप्टाइड्स और पॉलीपेप्टाइड्स से प्रोटीन्स बनते हैं। पेप्टाइड्स ऐसे कंपाउंड हैं क्योंकि अमाइनो एसिड से हमारे पास जो है वो पेप्टाइड्स बन जाते हैं। पेप्टाइड्स ऐसे कंपाउंड होते हैं जिसमें दो या दो से ज़्यादा अल्फ़ा अमाइनो एसिड कंबाइन करते हैं और उनमें से वाटर जो है वो बाहर निकल जाता है। ये मैं आपको नेक्स्ट पेज पे दिखाता हूँ, ज़्यादा बेटर क्लियर होगा। ये मेरे पास ग्लाइसिन है, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड इस तरफ है और इस तरफ इसके एन एच टू है और ग्लाइसिन ऑप्टिकली इनएक्टिव होती है। ये आ, मेरे पास एलानिन है। एलानिन में क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड है और एन एच टू मैंने नीचे की बजाय इस तरफ बना दिया और आर की जगह यहाँ पे सी एच थ्री लिख दिया, तो यहाँ से वाटर जो है वो एलिमिनेट हो जाता है। वाटर एलिमिनेट हो गया तो बॉन्ड जो है वो कौन सा होगा, C O N H bond, C O N H bond. C O N H bond को कौन सा बॉन्ड कहते हैं, अमाइड बॉन्ड कहते हैं। तो अगर एक बॉन्ड है सी ओ एन एच तो उसे अमाइड कह देंगे, अगर ज़्यादा है लार्ज नंबर है उनको पॉली अमाइड कह देंगे। तो इस तरह से पेप्टाइड बनते हैं। आप इसको उल्टा भी कर, कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पे लिखा ना एन टर्मिनल ग्लाइसिन और यहाँ पे लिखा सी टर्मिनल एलानिन, इसका क्या मतलब है? इसमें एन एच टू ग्रुप जो है वो फ्री रह रहा है, वो किसी के साथ कंबाइन नहीं कर रहा। और कार्बन टर्मिनल एलानिन में जो कार्बन है वो फ्री एंड है और यहाँ पे जो एन एच टू है वो फ्री एंड है। वाटर निकलने के बाद हमारे पास ये जो बना, इसे G L Y hyphen A L A glycy alanine कहते हैं। लेकिन यूपेक रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंगली इसको जो पहला आपने अमाइनो एसिड लिया वो ग्लाइसिन था और दूसरा कौन सा था, एलानिन था, तो ये ग्लाइसिन एलानिन बन जाएगा। ऑल्टरनेट करना है तो इसको इस तरफ ले जाओ, इसको इस तरफ ले जाओ, ठीक है, तो फिर इसका नाम भी बदल जाएगा। जो पहले नंबर पे होता है पहले उसका नाम लिखना होता है आला यानी कि एलानिन, और फिर ये ग्लाइसिन है तो ग्लाइसिन के बाद हमने यहाँ पे भी ग्लाइसिन लिख दिया। वाटर यहाँ से एलिमिनेट होगा तो बॉन्ड सी ओ और एन एच के बीच में बन जाएगा, तो सी ओ एन एच बॉन्ड जो है वो पेप्टाइड की पहचान होती है। तो अल्फ़ा अमाइनो एसिड में तीन से लेके छः तक जो है वो डिफरेंट कॉम्बिनेशन बन जाएंगे अगर तीन अल्फ़ा अमाइनो एसिड हमारे पास हो, यानी ग्लाइसिन, एलानिन और फिनाइल एलानिन कंबाइन करें तो छः तरीके से कंबाइन कर सकते हैं। पहले दो तरीकों में ग्लाइसिन पहले नंबर पे होगा दूसरे दो तरीकों में एलानिन पहले नंबर पे होगा और लास्ट फिफ्थ और सिक्स्थ नंबर पे फिनाइल एलानिन जो है वो पहले नंबर पे होगा। ठीक है, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर है? I am sure कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। डिपेंडिंग अपॉन के कितने अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट हैं, पेप्टाइड्स को क्लासीफाई किया गया है। ओलिगोपेप्टाइड, इसकी हाइड्रोलिसिस करने के बाद हमें दो से लेके नौ तक अमाइनो एसिड मिलते हैं। पॉलीपेप्टाइड, इसमें हाइड्रोलिसिस करने के बाद इस तरह की प्रोटीन की दस से लेके सौ तक अमाइनो एसिड्स मिलते हैं और प्रोटीन में सौ से ज़्यादा अमाइनो एसिड जो है वो प्रेजेंट होते हैं। ठीक है बच्चा, are you clear about it? Okay. Polypeptides, जैसे कि हमने अमाइनो एसिड से पेप्टाइड बना लिया, पेप्टाइड कंबाइन करते जाएँगे तो क्या बनेगा? पॉलीपेप्टाइड बनेगा। ठीक है, तो इनकी टेंडेंसी होती है एग्रीगेट करने की, मतलब ज्वाइन करने की। अब प्रोटीन को क्लासीफाई कई तरीक़ों से किया जा सकता है स्ट्रक्चर के ऊपर बेस्ड पर। हम पहली जो क्लासिफिकेशन ले रहे हैं, classification based upon composition. Composition पे बेस पे प्रोटीन जो है इनको दो तरह से मेन जो है, दो मेन टाइप हैं जैसे क्लासीफाई करेंगे। पहले है फाइब्रस प्रोटीन। इस फाइब्रस प्रोटीन में लीनियर मॉलिक्यूल होते हैं, इनको साइड बाय साइड रखा होता है और डिफरेंट पॉलीपेप्टाइड चेन जो है इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के साथ भी एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं और इनमें जो स्ट्रक्चर है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये प्रोटीन काफ़ी स्टेबल होती है। अगर थोड़ा बहुत टेम्परेचर या पीएच भी चेंज हो जाए तो ये प्रोटीन जो है वो अपनी जगह पे स्टेबल रहते हैं। इनके स्ट्रक्चर मतलब प्राइमरी ये जो फाइब्रस प्रोटीन है इनके स्ट्रक्चर में कोई चेंजेस नहीं आते, थोड़ा बहुत पीएच वैल्यू का चेंज हो। अब आप साबुन से हाथ धोते हो तो आपके बालों पे या नाखून पे कौन सा चेंज आता है? कोई चेंज नहीं आता ना। साबुन से पीएच वैल्यू में तो चेंज आता ही होगा। कई बार आप और भी ऐसे स्पाइसेस चीज़ें जो हैं अपने हाथ से यूज़ करते हो तो आपकी जो आ, मतलब प्राइमरी प्रोटीन ये फाइब्रस प्रोटीन है उसमें कोई स्ट्रक्चर नहीं आएगा। तो इसकी एग्जांपल है केराटिन, कोलेजन, माइसिन, फाइब्रोइन। फिर होते हैं ग्लोबुलर प्रोटीन। ग्लोबुलर प्रोटीन के नाम से पता नहीं चल रहा, नाम से पता चल रहा है कि ये ग्लोब्यूल होते हैं, मतलब स्फेरिकल होते हैं, जैसे बॉल होती है प्लास्टिक की छोटी, या तो ये फोल्डेड होते हैं और सिफिरॉइडल शेप्स बना लेते हैं। सिफिरॉइडल शेप का मतलब स्फेरिकल होते हैं और ये इनको स्टेबलाइज करने के लिए हमारे पास इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है।
जो फंक्शन होता है ग्लोबुलर प्रोटीन का, ये होता है कि to maintain, regulate the life cycle. Example इसमें haemoglobin, myoglobin, insulin, albumin, fibrinogen etcetera है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है बेटा? Are you clear about it? आगे चलें। Classification depending upon hydrolysis product. Hydrolysis करने के बाद हमारे पास जो क्लासिफिकेशन है, पहली का नाम है सिंपल प्रोटीन। इनकी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो अल्फा अमाइनो एसिड डायरेक्टली मिल जाएँगे। एग्जाम्पल है अंडे के अंदर जो वाइट पार्ट होता है उसे एल्ब्यूमिन कहते हैं, वीट के अंदर जो प्रोटीन होता है उसे ग्लूटेनिन कहते हैं, बालों के अंदर जो प्रोटीन होता है उसे केराटिन कह देते हैं, नेल्स के अंदर जो प्रोटीन होता है उसे केराटिन, हॉर्न्स के अंदर जो प्रोटीन होता है उसे केराटिन, चावल के अंदर भी प्रोटीन प्रेजेंट होता है। एक होते हैं कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स, ये तो थे सिंपल प्रोटीन। फिर हमारे पास कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स भी होते हैं। कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स में प्रोटीन पार्ट जो है वो एक नॉन प्रोटीन पार्ट से अटैच होता है और उसको प्रोस्थेटिक ग्रुप कहते हैं। प्रोस्थेटिक पार्ट जो है वो मोस्टली कंसर्न्ड होता है और स्पेशल बायोलॉजिकल फंक्शन प्रोटीन के ये कंप्लीट करता है। जो कॉन्जुगेटेड प्रोटीन होते हैं उसकी एग्जांपल है कि उसमें कैसा प्रोस्थेटिक ग्रुप प्रेजेंट है। न्यूक्लियोप्रोटीन, इसमें जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है वो न्यूक्लिक एसिड है, मतलब न्यूक्लिक एसिड प्रोटीन नहीं है, पर ये प्रोस्थेटिक ग्रुप है। ग्लाइकोप्रोटीन या म्यूकोप्रोटीन में जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है वो सम कार्बोहाइड्रेट होता है, एग्जाम्पल मायोसिन है। क्रोमोप्रोटीन में जो प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है उसको कलर बनाता है, कलर्ड बनाता है सब प्रोटीन को, और ये आयरन, कॉपर, मैंगनीज हो सकते हैं। जैसे कि हीमोग्लोबिन लाल रंग का होता है तो आयरन की वजह से, मायोग्लोबिन, क्लोरोफिल मैग्नीशियम की वजह से, और लिपोप्रोटीन में जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है वो लिपिड है, इसकी एग्जांपल लेसिथिन है, अंडे के अंदर होती है। फॉस्फोप्रोटीन जो है वो इसमें जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है वो फॉस्फोरिक एसिड होता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। फिर इसके अलावा हमारे पास ड्राई प्रोटीन्स भी होती हैं। ये प्रोटीन्स हमें आ, सिंपल या कॉन्जुगेटेड प्रोटीन की पार्शियल हाइड्रोलिसिस से मिलती हैं। प्रोटीन की हाइड्रोलिसिस करने से प्रोटियोजेस मिल जाते हैं, प्रोटियोजेस की हाइड्रोलिसिस से पेप्टोन्स मिल जाते हैं, पेप्टोन की हाइड्रोलिसिस से पॉलीपेप्टाइड्स मिल जाते हैं। फिर हमारे पास प्राइमरी स्ट्रक्चर है। प्रोटीन की बात करें तो ये ऑर्डर या सीक्वेंस को बताते हैं अमाइनो एसिड्स के, कैसे वो एक दूसरे के साथ लिंक्ड है कोवलेंट बॉन्ड के साथ और डाइसल्फाइड यानी सल्फर की लिंकेज के साथ। हम प्राइमरी प्रोटीन में yes I would like to tell you कि जो नॉर्मल हीमोग्लोबिन है इसमें वेलाइन, हिस्टिन, Leu, Threo, Pro, Glu, Glu, Lys, ये सारे नॉर्मल हीमोग्लोबिन में अमाइनो एसिड होते हैं। अगर एक भी अमाइनो एसिड नीचे सिकल सेल हीमोग्लोबिन दिखाया हुआ है, इसमें जी एल यू नाम का जो अमाइनो एसिड है, मतलब ग्लूटामिक एसिड जो है, अगर वो वेलेनिन से चेंज हो जाता है तो प्रोटीन एग्रीगेट कर जाते हैं और जो सेल है एबनॉर्मल ग्रोथ के हो जाते हैं और इनकी एबनॉर्मल ग्रोथ जो है वो सिकल सेल जैसी हो जाती है, मतलब ऐसी जैसी हो जाती है, तो इसे सिकल सेल एनीमिया जो है वो कहा जाता है। तो अगर ग्लूटामिक एसिड को वेलेनिन हमारी बॉडी में चेंज कर दे तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। प्राइमरी स्ट्रक्चर का प्रोटीन करने के लिए हम इसकी हाइड्रोलिसिस मिनरल एसिड, अल्कलीज या एंजाइम्स के साथ करते हैं और सक्सेसिव हाइड्रोलिसिस से हमें क्या मिलता है पहले भी बता चुके हैं। प्रोटीन की हाइड्रोलिसिस से हमें प्रोटियोसिस मिलते हैं, प्रोटियोसिस की हाइड्रोलिसिस से पेप्टोन्स मिलते हैं, पेप्टोन्स की हाइड्रोलिसिस से हमें पॉलीपेप्टाइड्स मिलते हैं। 1853 में एक ब्रिटिश केमिस्ट था जिसका नाम फ्रेडरिक सेंगर था। उसने पहला स्ट्रक्चर जो प्रोटीन का प्राइमरी स्ट्रक्चर डिस्कवर करा था वो इंसुलिन था। आपको पता ही कि डायबिटिक पेशेंट इंसुलिन के, मतलब डायबिटीज़ की भी टाइप्स होती हैं ए और बी, तो एक particular type of diabetes mellitus में इंसुलिन के इंजेक्शन पेशेंट को लगाते हैं, टैबलेट्स के साथ उनकी जो शुगर लेवल है वो कंट्रोल नहीं होती। तो इसके लिए ब्रिटिश केमिस्ट फ्रेडरिक को 1962 में उसके काम के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था और ये इंसुलिन के स्ट्रक्चर के बारे में बताता है हमें। इंसुलिन जो है ये एक पॉली पेप्टाइड हार्मोन है जो कि पेनक्रियास में बनता है। ये मतलब नॉर्मली हमारी बॉडी में बनता है। तो जिनकी बॉडी में पेनक्रियास काम करना बंद कर देता है या कम काम करता है, फिर वहाँ पे इंसुलिन जो है बाहर से देनी पड़ती है। ये कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म के लिए, शुगर की मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत रिक्वायर्ड होता है। तो इसमें दो चेन्स होती हैं पॉलीपेप्टाइड की। एक chain amino acid 51 amino acid की बनी हुई है और दोनों चेन्स में 51 अमाइनो एसिड होते हैं, वो आपस में डाइसल्फाइड लिंकेज से बने होते हैं। जैसे ये एक इंसुलिन की चेन है 51 अमाइनो एसिड की, ये दूसरी है, ये सल्फ़र है, ये सल्फ़र है, ये सल्फ़र है, तो ये कौन सा बॉन्ड हो गया, डाइसल्फाइड बॉन्ड हो गया।
और अगर इंसुलिन की कमी हो जाए तो पेशेंट को डायबिटीज़ हो जाती है, इंसान को डायबिटीज़ हो जाती है और इंसुलिन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ब्लड में और डेफिशिएंसी इंसुलिन की जो है वो डायबिटीज़ जो है वो कॉज करती है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? आज हम प्राइमरी स्ट्रक्चर प्रोटीन तक ही पढ़ते हैं। कल फिर हमने प्रोटीन का सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर पढ़ना है, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन पढ़ना है। ठीक है, वो आपका प्रोटीन का लास्ट लेक्चर होगा। मतलब दो लेक्चर्स में हमने प्रोटीन को फिनिश करना था। I am sure कि मैंने जितना पढ़ाया वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है बच्चा, thank you very much, we call it a day, love you all. बाकी हम कल करेंगे। ठीक है, नाइस डे।